Hello everyone, welcome to the exam time. Sir ये है हमारा अल्टीमेट MCQ कोर्स का वीडियो नंबर सेकंड, जिसके के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Business Law के MCQs, साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स जिसके एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। I hope तुमने लास्ट वीडियो देखा होगा जिसके अंदर मैंने ऑडिटिंग के क्वेश्चंस डिस्कस करे थे, साथ ही साथ कुछ पाँच इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स जो कि एग्जाम में आ सकते हैं वो भी मैंने तुम्हारे साथ डिस्कस किया था। सो, स्वागत है वापस से सेकंड वीडियो में, और इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं लॉ के कुछ अच्छे अच्छे क्वेश्चंस। साथ ही साथ मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, एग्जाम में काफ़ी कम टाइम रह गया है, तो जितना हो सके क्वेश्चंस प्रैक्टिस पे फोकस करो, और साथ ही साथ तुमने जो भी की नोट्स प्रिपेयर किए होंगे इतने टाइम में, अभी जब से तुमने प्रिपरेशन स्टार्ट करा और अभी तक में तुमने जितने भी नोट्स प्रिपेयर करे हैं सबके नोट्स को रिकॉल करते रहो, रिवाइज करते रहो, और साथ ही साथ जो कंसेप्ट तुम भूल चुके हो, टोटली भूल चुके हो या थोड़े बहुत नए हैं तुम्हारे लिए, उसको कोशिश करो कि ब्रश अप कर पाओ या फिर उस नए कंसेप्ट को बना पाओ यूट्यूब की मदद से या फिर तुम्हारे नोट्स की मदद से, ठीक है। और साथ ही साथ अगर तुम्हारे कोई डाउट्स वगैरह होते हैं तो तुम WhatsApp और टेलीग्राम पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। सो, बिना किसी देरी के आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन तुम्हारे स्क्रीन पे आ चुका है, यहाँ पे पूछा गया है according to section 14 consent is said to be free when it is not caused by. Concept consent जो होता है उसको फ्री कब माना जाएगा? ये जो वर्ड देख रहे हो कंसेंट, सेक्शन 14 के अनुसार कंसेंट को फ्री कब बोला जाएगा? जब वो कॉज्ड नहीं होगा। इनमें से कौन कौन से चीजें जिससे वो कॉज्ड नहीं होगा? तो पहला है ऑप्शन कोर्जन, कोर्जन तो बिल्कुल होता ही है, अनड्यू इन्फ्लुएंस, ठीक है, फ्रॉड भी, मिसरिप्रेजेंटेशन भी एंड मिस्टेक भी। तो ये जो पाँचों ऑप्शंस हैं, अगर आपका कंसेप्ट सॉरी कंसेंट इन पाँचों चीज से इफेक्ट नहीं हुआ है तो ये कहा जाएगा कि हमारा जो कंसेंट है वो क्या है, फ्री है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा। Basic question. Next question देखो, in which of the following terms we use the word consensus ad idem. पूछा जा रहा है तुमसे, ये जो वर्ड तुम देख रहे हो, लेटिन वर्ड ये जो तुम देख रहे हो, इस लेटिन वर्ड का इस्तेमाल हम किस टर्म में करते हैं? क्या प्रपोजल में करते हैं, ऑफर में करते हैं, सर्टेनिटी ऑफ टर्म्स में करते हैं या फिर एग्रीमेंट्स में करते हैं? तो अगर तुमने कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अच्छे से पढ़ रखा है तो तुम्हें पता चल जाएगा कि ये वर्ड हम लोग एग्रीमेंट में इस्तेमाल करते हैं। किस में इस्तेमाल करते हैं? एग्रीमेंट में इस्तेमाल करते हैं। तो जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो एग्रीमेंट हो जाएगा, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। When is the communication of proposal, the acceptance of proposal and the revocation of a proposal deemed to be made. पूछा जा रहा है तीन चीज, जो तुमने प्रपोजल दिया उसका कम्युनिकेशन, उसका एक्सेप्टेंस और उसका रिवोकेशन। रिवोकेशन का मतलब होता है रिवोक कर लेना, वापस ले लेना।
मान लिया जाएगा कि वो हो गया है, डीम्ड टू बी मेड। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है तुम्हारे पास, उस ऑप्शन में तुम्हें यहाँ पे राइट आंसर चूज करना है। तो चारों को एक बार पढ़ो और उसके बाद कोशिश करो कि आंसर करो। पहला क्वेश्चन, पहला ऑप्शन है only, only on clear verbal communication of such proposal, acceptance और रिवोकेशन। बोला जा रहा है कि अगर जब आप क्लियरली बता रहे हो, वर्बली आप बता रहे हो, कम्युनिकेट कर रहे हो कि इस प्रपोजल को, इसको अब एक्सेप्ट, इसका एक्सेप्टेंस देना या फिर रिवोक करना है, पहला ऑप्शन ये हो गया। दूसरा, by any act or omission of the party by which he intended to communicate such proposal, acceptance or revocation or has the effect of communicating it. कोई भी एक्ट, कोई सी, कोई भी आप एक्टिविटी वैसे कर रहे हो, कोई भी गतिविधि कर रहे हो, किसी एक पार्टी के द्वारा किया जा रहा है जो कि दर्शाता है कि आप, आप कोशिश कर रहे हो कि उस चीज को, प्रपोजल को आप कम्युनिकेट करो, एक्सेप्ट करो, रिवोक करो, तो उस सिचुएशन में हो सकता है। तीसरा, only when, only when, options देखते चलना, only when the proposal, acceptance और revocation of the proposal is recorded in writing. यहां पे क्लियरली वर्बल बोला गया, यहां पे रिटर्न बोला गया, तो ये तो सिर्फ होगा नहीं। ऑप्शन डी की अगर बात करें, only when the proposal, acceptance और revocation of the proposal is received and understood by other party receiving the information. बोला क्या जा रहा है चौथे ऑप्शन में, ये तभी आप मान लिया जाएगा कि ये एक्सेप्ट हुआ, रिवोक हुआ, या फिर, अ, उस प्रपोजल को एक्सेप्टेंस दी गई, कम्युनिकेट की गई, कब बोला जाता है। डी ऑप्शन के अनुसार बोला जा रहा है कि जब आपका एक्सेप्टेंस जो है वो थर्ड पार्टी को या फिर अदर पार्टी वर्ड में यूज करूंगा उसको रिसीव हो जाए। तो इस सिचुएशन में ये तीनों ही ऑप्शंस नहीं होंगे। यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी देख रहे हो ना, कोई आप एक्टिविटी वैसी करते हो, ठीक है, जैसे कि कोई ओमिशन आपके पार्टी के द्वारा होता है, सामने वाली पार्टी के द्वारा होता है, जो कि ये दर्शाता है कि आप उस इंफॉर्मेशन को, उस प्रपोजल को कम्युनिकेट करने की कोशिश कर रहे हो, उस प्रपोजल को एक्सेप्ट करने की कोशिश कर रहे हो और उस प्रपोजल को रिवोक करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। क्वेश्चन, क्वेश्चन पे ध्यान दो, बोला गया कि when is the communication of proposal, the acceptance and proposal and the revocation of the proposal is deemed to be made, मान लिया जाएगा कि वो हो गया है। तो ये जो बी ऑप्शन देख रहे हो ये मोस्ट सूटेबल यहाँ पे होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, मिस्टर स्मार्ट जो है वो लेंड कर रहे हैं rupees five thousand to Mrs Sweety. Mister Smart tells Mrs Sweety after a week that she need not to repay the amount. तो इस कॉन्ट्रैक्ट को डिस्चार्ज किया जा रहा है और इस डिस्चार्ज को हम लोग क्या नाम देते हैं? तुमने methods of, uh, discharge of contract तुमने पढ़ा होगा, तो उसमें चीजें क्लियर की गई होंगी, ये सारी चीजें कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में भी मैंने पढ़ाया है ये। तो बोला जा रहा है कि मिस्टर स्मार्ट जो है, मिस्टर स्मार्ट जो है ये mister sweet, sorry Mrs Sweety को, एम एस स्वीटी और mister Smart, mister Sweet, sorry यार, मिसेस स्वीटी को पांच हजार रुपए दे रहे हैं, फाइव थाउजेंड रुपीज दे रहे हैं, और ये कह रहे हैं एक हफ्ते बाद कि अब आपको जरूरत नहीं है इसे रीपे करने की। तो ये कॉन्ट्रैक्ट कौन सा होता है? तो बहुत ही बेसिक और आसान क्वेश्चन, इसको हम लोग बोलते हैं वेवियर, वेवर, ठीक।
कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ते हैं, ठीक है। A contract right is waived when it is voluntary and intentionally renounced through an action or omission that is inconsistent with the existence of right. कुछ इसके पॉइंट है, देखना यहाँ पे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में। सबसे पहला है waiver of contract. If a party knowingly refrains from taking specific activity और actively decide to waive off the condition of contract, उस सिचुएशन में आप क्या कर रहे हो, आपने 5000 मिसेस स्वीटी को दिया और आप, आप क्या कर रहे हो, वेव कर रहे हो, आप रहने दो, आप उस टर्म के कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को हटा रहे हो। This conduct must be deliberate, deliberate होनी चाहिए और वॉलेंटरली होनी चाहिए in order to be considered a valid. अगर ये डेलिबरेट और वॉलेंटरी नहीं होता है तो इसे वैलिड नहीं माना जाएगा, ठीक है। Making a written notice of the item rejection would be another approach to renounce the contract, it would not considered as a contract waiver. तो बेसिक पॉइंट है वेवर क्या होता है ये बताया गया। अब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन काफी सिंपल होता है। अगर तुम दोनों स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ते हो तो चीजें तुम, तुम्हें क्लियर हो जाएँगी। अब इस स्टेटमेंट में देखना कि ए ने एग्री करा है बी को कि वो क्या करेगा, व्हाइट हॉर्स बेचेगा फॉर द रुपीज ऑफ 500 और रुपीज 1000। ये एग्रीमेंट क्या है, वॉइड। यहाँ पे दोनों ऑप्शन रखे गए हैं। क्या किया गया, दोनों ऑप्शन तुम्हारे सामने रखा गया है कि ए एग्री कर रहा है कि वो बी को एक घोड़ा बेचेगा, कितने के लिए, 500 रुपए या फिर 1000 रुपए में, और बोला जा रहा है कि ये जो एग्रीमेंट है वॉइड माना जाएगा। बिल्कुल सही, आपको एक स्पेसिफिक अमाउंट क्लियर करना होगा, आपको दो ऑप्शंस नहीं देने हैं यहाँ पे, आपको एक स्पेसिफिक अमाउंट क्लियर करना है कि आप कितने में यहाँ पे अपने घोड़े को, व्हाइट हॉर्स को बी भाई साहब को बेच रहे हो। तो इस एग्रीमेंट को यहाँ पे वॉइड माना जाएगा। तो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है, क्या है, सही है। दूसरे स्टेटमेंट की अगर हम लोग बात करें, ए अग्री कर रहा है कि वो बी को 100 टन ऑफ ऑयल बेचेगा, दिस एग्रीमेंट इज वॉइड। बिल्कुल यहाँ पे भी वॉइड है, क्योंकि यहाँ पे भी, अ, यहाँ पे मेंशन ही नहीं किया गया कि आपका कंसिडरेशन क्या होगा, और तुम्हें पता है कि एग्रीमेंट में जब कंसिडरेशन ना हो तो वॉइड मान लिया जाता है। तो इस स्टेटमेंट में दोनों ही, इस क्वेश्चन में दोनों ही स्टेटमेंट अपनी जगह सही है। तो ऑप्शन जो होगा A option is the right answer. Clear है। सेक्शन 29 में इसकी बात की गई है कि एग्रीमेंट वॉइड फॉर अनसर्टेनिटी है, बोला जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे तुम देख पा रहे होगे कि यहाँ पे, अ, पहले स्टेटमेंट में जो मैंने तुम्हें समझाया कि पहले स्टेटमेंट मैंने ए ने एक घोड़े बेचने की बात करी 500 और 1000 रुपए में, तो यहाँ पे क्लैरिटी नहीं है चीज़ों को लेकर। बी में आपने, अ, कंसिडरेशन की बात ही नहीं की, ठीक है। चलो, under which section of Indian contract act 1872 contingent contract is defined. यहाँ पे क्या पूछा गया, कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट किस सेक्शन के अंदर डिफाइन किया गया है, तो तुम्हें ये बताना होगा, ठीक है। क्या बताना है, कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट। तो सबसे पहले देख लो कि what is contingent contract. A contingent contract is a contract to do और not to do something if some event या फिर collateral to such contract does और डज नॉट हैपन।
बोला गया कि मैं आपको पचास हजार रुपए दूंगा अगर आप कल, आ, नहीं ये एग्जाम्पल नहीं लेते हैं, एक एग्जाम्पल लेते हैं, एग्जाम्पल से समझते हैं। मैं आपको पचास हजार रुपए देता हूं अगर एक व्हाइट फॉर्च्यूनर की एक्सीडेंट हो जाती है तो। क्या मैंने बोला कि मैं आपको फिफ्टी थाउजेंड रुपीज दूंगा अगर एक व्हाइट फॉर्च्यूनर की एक्सीडेंट हो जाती है। तो यहां पे क्या हो गया, एक, एक, अ, कॉन्ट्रैक्ट को मैंने किसी फ्यूचर कंटिजेंसी पे बेस्ड कर दिया, तो ये क्या है, कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट है। क्या बोला जा रहा है, to do और not to do something if some event और collateral to such contract does और डज नॉट हैपन। यहां पे तो मैंने बोला हो सकता है कि एक फॉर्च्यूनर की एक्सीडेंट हो जाए, या फिर मैं बोल दूं कि मैं आपको पांच सौ रुपए दूंगा अगर एक फॉर्च्यूनर आज एक्सीडेंट, फॉर्च्यूनर का एक्सीडेंट नहीं होता है तो। तो ये क्या है, एक इवेंट पे आप बेस्ड कर दे रहे हो। तो इसकी बात किसमें की गई है, सेक्शन 31 में की गई है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। Which one is the correct sequence implied in the Indian Contract Act 1872। जब आप कॉन्ट्रैक्ट करते हो, एक एग्रीमेंट तैयार करते हो या फिर एक कॉन्ट्रैक्ट की प्रपोजल प्रपोज करते हो, तो उस सिचुएशन में कौन सा सीक्वेंस आपको अपनाना है ये बताना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, पहला ऑप्शन सही है बिल्कुल, ऑफर फॉर प्रपोजल, सबसे पहले ए ऑप्शन लेंगे। कौन सा ऑप्शन लेंगे, ए ऑप्शन लेंगे, ऑप्शन नंबर ए। दूसरे ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें, क्या कॉन्ट्रैक्ट होगा, क्या प्रॉमिस होगा, क्या एग्रीमेंट होगा या एक्सेप्टेंस होगा। भाई साहब अगर आपने ऑफर दिया है तो सामने वाला व्यक्ति क्या करेगा, उसे एक्सेप्ट करेगा, उसका एक्सेप्टेंस देगा। अब एक्सेप्टेंस दे दिया तो प्रॉमिस में वो कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब प्रॉमिस ये। तो अभी तक हमने तीन ऑप्शंस देख लिए। प्रॉमिस होने के बाद, प्रॉमिस होने के बाद एक एग्रीमेंट तैयार होगा। अब एग्रीमेंट तैयार हो गया तो वो एग्रीमेंट फाइनली क्या बन जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। तो A E C D B option number D जो है ये आपका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है। The Indian Contract Act 1872 define करता है कॉन्ट्रैक्ट को सेक्शन 2H में, an agreement enforceable by law. This act is based upon the principle of English common law. All agreements are contract if they are made by the free consents of the parties that are involved in the, uh, contract for the lawful consideration. अब ऑफर को डिफाइन किया गया है, एक्सेप्टेंस को, प्रॉमिस को, एग्रीमेंट को, कॉन्ट्रैक्ट को। ठीक है, एक एक करके समझ लेते हैं। ऑफर बोला जा रहा है कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 के अनुसार जब कोई व्यक्ति, ठीक है, एक व्यक्ति सिग्निफाई करता है किसी और व्यक्ति को अपने इच्छा को, ठीक है, कि आप हमसे, अ, ये चीज जो हम आपको दे रहे हैं ये हमारा ऑफर है, आप इसे एक्सेप्ट करना चाहोगे। एक्सेप्टेंस की अगर बात की जाए तो सेक्शन टू बी में इसकी बात की गई है। जब पर्सन उस प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेता है तो उस, उस सिनेरियो को नाम दिया जाता है एक्सेप्टेंस। और प्रॉमिस की अगर बात की जाए तो प्रॉमिस में बोला जाता है कि जब अपने विलिंगनेस को कोई व्यक्ति जाहिर करता है, अपनी इच्छा को कोई जाहिर करता है, तब हम नाम देते हैं कि वो प्रपोजल है। और जब एग्रीमेंट की बात आती है तो एग्रीमेंट में हम लोग क्या दो चीज लेते हैं, ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस। पहले दो पॉइंट जो हमने देखे, ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस को लेते हैं तो हमारा एग्रीमेंट हो जाता है। और फाइनली कॉन्ट्रैक्ट कब कहलाता है, जब एक एग्रीमेंट लॉ के द्वारा, कानून के द्वारा इन्फोर्सेबल हो जाता है, इन्फोर्सेबिलिटी लॉ की वहां पे हो जाती है, तो उस सिचुएशन में हम उसे नाम देते हैं कॉन्ट्रैक्ट। क्लियर है, चीजें यहां तक समझ आ रही हैं? चलो अब हम लोग यहाँ पे समझते हैं क्वेश्चन नंबर एट में दो स्टेटमेंट्स दे रखे हैं। Agreement without consideration is always valid, क्या ऐसा होता है तुम्हारे अनुसार? जी नहीं सर, ये स्टेटमेंट गलत है। एक एग्रीमेंट में कंसिडरेशन का होना बहुत ही जरूरी हो जाता है, something in return, quid pro quo. जब तक आप, आप मेरे से एग्रीमेंट कर रहे हो, कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो, और उसके बदले मान लो मैं आपको एक पेन दे रहा हूं, तो मुझे समथिंग इन रिटर्न तो होना चाहिए। स्टेटमेंट टू क्या कहता है? All contracts are agreement but all agreements are not contract. क्या बोला जा रहा है? सारे ही कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं, जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं? एग्रीमेंट होते हैं। जितने भी कॉन्ट्रैक्ट्स होते हैं वो एग्रीमेंट होते हैं, लेकिन जितने भी एग्रीमेंट्स होते हैं, जितने भी एग्रीमेंट्स है, जरूरी नहीं है कि वो क्या हो जाए, कॉन्ट्रैक्ट हो जाए। जब तक इन एग्रीमेंट में इन्फोर्सिबिलिटी नहीं होगी लॉ की, तब तक आप उसे कॉन्ट्रैक्ट नहीं मान सकते हो। तो स्टेटमेंट टू जो क्या है, बिल्कुल सही है। तो statement one is incorrect and statement two is correct. Option C is the right answer. Clear है? अब यहाँ पे एग्रीमेंट को डिफाइन किया गया है और कॉन्ट्रैक्ट वर्सेस एग्रीमेंट दोनों को बताया गया है। तो ये सारी बेसिक चीजें हैं। अगर अभी तक तुमने, अ, लॉ पढ़ा होगा या कॉन्ट्रैक्ट एक्ट एक बार में पढ़ रखा होगा तो चीजें तुम्हारे लिए क्लियर होंगी। अब यहाँ पे कुछ टर्म्स दे रखे हैं, इसको तुम, अ, अरेंज कर दो। ये शायद क्वेश्चन हमने पहले भी करा है, लेकिन उसमें चीजें थोड़ी डिफरेंट थी। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या होगा, देखो जल्दी फटाफट करने की कोशिश करो। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे करेंगे ऑफर। ऑफर हमने कर लिया, ऑफर को एक्सेप्ट कर लेंगे। ऑफर एक्सेप्ट होने के बाद क्या होता है, एक कॉन्ट्रैक्ट तैयार होता है और कॉन्ट्रैक्ट तैयार होने के बाद कॉन्ट्रैक्ट का ब्रीच किया जाता है, मतलब कैंसिल होता है। तो option B is the right answer. कुछ डिस्कस करने जैसा नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर टेन के और बढ़ते हैं। Which one of the following is a void contract. इसमें से कौन सा कॉन्ट्रैक्ट वॉइड माना जाता है? Unilateral, a contract which ceases to be enforceable by law, implied contract, express contract या फिर ऑल ऑफ the above. ध्यान से इस क्वेश्चन का आंसर करना। बोला गया है कि, अ, कौन सा कॉन्ट्रैक्ट इसमें वॉइड है। कॉन्ट्रैक्ट कब होता है? जब एक एग्रीमेंट में लॉ की इन्फोर्सिबिलिटी लगती है, है ना, जब इन दोनों से मिलकर आपका कॉन्ट्रैक्ट बनता है, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट। ऑप्शन बी ध्यान से पढ़ना, a contract which ceases to be enforceable by law, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। तो जो राइट आंसर है आपका ये हो जाएगा, ये वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है। यूनिलेटरल को वैलिड माना जाता है, इंप्लाइड को भी वैलिड माना जाता है, एक्सप्रेस को भी वैलिड माना जाता है, लेकिन यहाँ पे आप क्या कर रहे हो, सीजेस टू बी इनकी हो सकता है, तो इस सिचुएशन में दिक्कत हो जाएगी। सेक्शन टू जे में इसकी बात की गई है कि वॉइड एग्रीमेंट, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। A contract which ceases to be enforceable by law becomes void when it ceases to be enforceable. This makes all those contracts that are not enforceable by court of law. Unilateral को देख लो, इंप्लाइड देख लो और एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट देख लो। इसको हम लोग एक बार डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग अपने आगे के क्वेश्चंस को भी कवर करते चलें। I hope अभी तक सारी चीजें तुम्हें क्लियर हो रही होंगी।
चलो, unilateral contract. Unilateral contract is an agreement in which an offeror promise to pay after the occurrence of a specified event. एक इवेंट आपने पकड़ लिया, चूज कर लिया और आपने बोला कि हम इस जो एग्रीमेंट हमने तैयार करा है इसमें ऑफरर क्या बोलता है, प्रॉमिस करता है कि ये जब इवेंट हो जाएगा, स्पेसिफिक इवेंट हो जाएगा या स्पेसिफाइड एक्ट हो जाएगा, तब हम आपको पे कर देंगे। In general unilateral contracts are most often used when offeror has an open request. जब ऑफरर के पास एक सामने से रिक्वेस्ट आता है जहां पे वो इच्छा दर, इच्छा रखते हैं कि हम आपको पे करेंगे, ठीक है। जैसे कि इंश्योरेंस पॉलिसी कॉन्ट्रैक्ट, ये क्या है, यूनिलेटरल कॉन्ट्रैक्ट है। सामने से इंश्योरेंस वाली कंपनी आती है, आपको बोलती है भाई साहब आप लाइफ इंश्योरेंस ले लो। अब बात करें अगर इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट की, तो इंप्लाइड कॉन्ट्रैक्ट क्या है, ये एक लीगल बाइंडिंग है किसके ऊपर, जो भी ऑफ, अ, अ, होते हैं कॉन्ट्रैक्ट में दो parties, that derives from action, conduct और circumstances of one or more parties in agreement. It has the same legal forces as an express contract, which is contract that is voluntarily entered into and agreed verbally or in writing by the two or more parties. Basic है, मान लिया जाता है आपके कुछ एक्ट से कि ये कॉन्ट्रैक्ट क्या है, इंप्लाइड है। एक्सप्रेस की अगर बात करें तो कॉन्ट्रैक्ट जिसका कि टर्म्स जो है पार्टीज के पास क्लियरली एकदम एक्सप्लिसिटली क्लियर किया गया है, इसको हम लोग स्पेशल कॉन्ट्रैक्ट भी बोलते हैं। जो भी टर्म्स होते हैं उसको यहाँ पे स्पेसिफिकली मेंशन किया जाता है किस कॉन्ट्रैक्ट में, तो एक्सप्रेस कॉन्ट्रैक्ट में। The goods which are produced by the seller after the contract of sale is made, वैसा गुड्स का नाम बताओ जो कि सेलर के द्वारा प्रोड्यूस किया जाएगा जब कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सेल हो जाए। जब आपने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, अब वो गुड्स को क्या करेगा, तैयार करना स्टार्ट करेगा। तो बहुत ही बेसिक गुड्स है, इसको हम लोग फ्यूचर गुड्स नाम देते हैं, ठीक। एंड अनपेड सेलर, अच्छा एक चीज मैं बता दूं, अभी आगे हम लोग सारी चीजें डिस्कस करेंगे कि what is contingent goods, future goods, unascertained, ascertain, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस करेंगे। एक अनपेड सेलर है, वो अपने राइट्स को कब एक्सरसाइज कर सकता है, of stoppage of goods in transit. अगर गुड्स क्या है, ट्रांजिट में है, मतलब रास्ते में है, ठीक है, गाड़ी से गुड्स जो है वो जा रही है, क्या हो रही है, गाड़ी से वो गुड्स जा रही है, ट्रांजिट में है, तो जो अनपेड सेलर होता है वो कब अपने राइट्स को एक्सरसाइज कर सकता है, ये बताना है हमें। चलो, पहला है by giving notice to the carrier, बिल्कुल सही हो सकता है सर कि आपने अपने, अ, ट्रांसपोर्ट एजेंसी को आपने क्या करा, नोटिस भेज दिया कि गाड़ी रोक दो वहीं। दूसरा है by taking actual possession of the goods. Sir अगर आप खुद सोचिए, गुड्स आपका क्या है, अ, आपका ही है, अभी तो आपने पोजीशन में भेजा नहीं है, अभी गुड्स रास्ते में ही है, आप क्या करोगे, उसको अपने पोजीशन में ले लोगे, तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। By notice of his claim to the bailee who is in possession of goods. आप क्या करोगे, अपने क्लेम का जो नोटिस है, जो भी आप क्लेम कर रहे हो इसका जो नोटिस है किसको दोगे, बेली को दोगे, जिसके पास फिलहाल गुड पोजीशन में है कि हम गुड्स को रोकना चाह रहे हैं, ट्रांजिट में रोकना चाह रहे हैं, तो ये भी ऑप्शन हो सकता है। तो जो डी, आइदर ए, बी और सी, ये तीनों ही ऑप्शन इसके राइट आंसर हो सकते हैं।
Dash is the concept of let the buyer be aware. तो अभी तुमने आंसर तो देख ही लिया होगा, गलती से मैंने दूसरे स्लाइड पे कर दिया था। इसका आंसर होगा caveat emptor. Let the buyer be aware, एक होता है let the buyer be aware, क्या होता है? Let the buyer be aware, ये हो जाएगा कैवेट एम्प्टर। क्लियर है basic question. When under a contract of sale the transfer of property in the goods is to take place at a future. क्या बोला जा रहा है कि आप आ, सेल का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हो कि प्रॉपर्टी आप ट्रांसफर करोगे, जो भी गुड्स है आपका वो ट्रांसफर करोगे कब? फ्यूचर में करोगे, और उस पर या फिर आप कुछ कंडीशंस वगैरह लगा रहे हो। तो ये किस कॉन्ट्रैक्ट को हम लोग बोलते हैं? Contract of sale, agreement to sale या सेल? ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला, रिपीट कर रहा हूं। आप किसी आ, सेल के कॉन्ट्रैक्ट में आप ये कह रहे हो कि आपकी जो प्रॉपर्टी है वो ट्रांसफर होगी एक फ्यूचर टाइम में, या फिर वो किसी एक कंडीशन पे बेस्ड होगी कि वो कंडीशन फुलफिल हो जाता है तब मैं अपनी प्रॉपर्टी को आपके नाम ट्रांसफर कर दूंगा। तो इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? इसको हम लोग नाम देते हैं अग्रीमेंट टू सेल। क्या नाम देते हैं? अग्रीमेंट टू सेल नाम देते हैं। सेल और एग्रीमेंट टू सेल के बीच में तुम्हें डिफरेंस क्लियर होना चाहिए। In a contract of sale there must be two parties, दो पार्टीज का होना चाहिए, होना जरूरी हो जाता है। पहला buyer and seller. Must differentiate the purpose, this essential is called. इस एसेंशियल को हम लोग क्या बोलते हैं? बहुत ही बच्चों वाला क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। बायलैटरल, दो पार्टीज हैं यार, यूनिलैटरल होता तब अलग सिनेरियो डिफरेंट हो जाता है ना। चलो कितने क्वेश्चंस हमने कर लिए? पंद्रह क्वेश्चंस कर लिए। कुछ कंसेप्ट पे शिफ्ट करें, आ, अब देख लेते हैं टाइप्स ऑफ डॉक्ट्राइन। अभी मैंने तुम्हें बताया था caveat emptor, let the buyer be aware, यही था ना कि बायर को सामान खरीदते वक्त अलर्ट होना चाहिए, ठीक है, जो भी वो सामान खरीद रहा है उसको अपने होश हवास में उसे काम करना चाहिए। इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, वो एक्सेप्शंस आप एक बार रीड, रीड कर लेना। डॉक्ट्राइन ऑफ केवेट वेंडिटर होता है, केवेट वेंडर बोल सकते हो, जहां पे बोला जाता है सेलर भाई साहब को भी कभी ना कभी बी अवेयर रहना होगा। कैवेट एम्प्टर का कुछ एक्सेप्शन है, जैसे कि जहां पे पहला एक्सेप्शन यहां पे बोला जा रहा है where the seller make a false representation and the buyer relies on it. बोला जा रहा है इसका कुछ एक्सेप्शन है कि सेलर कभी कभी फॉल्स रिप्रेजेंट कर देता है और बायर भाई साहब क्या करते हैं उस पर रिलाई कर जाते हैं। होता है ना, दुकान पे जाते हो बोल दो भैया जो आप सही बता दो वही हम लेंगे। अब सेलर निकलता है चालाक, जो हमारे दुकान वाले भाई साहब होते हैं कभी कभी गलत नीयत वाले निकल जाते हैं, वो क्या करते हैं आपको गलत चीज बता देते हैं और आप उस पर कर जाते हो रिलाई। तो उस सिचुएशन में ये एक्सेप्शन में आ जाएगा। ऐसे ही करके टोटल तीन और हैं, जैसे कि पहला है, दूसरा है when the seller actively conceals a defect in the goods. अब मैं सेलर हूं, मैं बता रहा हूं कि मैं मैंने क्या किया, मान लो ये जो चश्मे का डब्बा ये साइड से टूटा हुआ है और ये मैंने तुम्हें बताया ही नहीं, मैंने इसे छुपा लिया, या फिर अंदर से ये डिफेक्टिव है, ये चीज़ मैंने तुम्हें बताया ही नहीं, तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये एक्सेप्शन में आ जाता है। दूसरा चीज़ है कि बायर जो है ये रिलाई कर रहा है सेलर के स्किल और जजमेंट पे। और चौथा क्या है, जो आपने गुड्स परचेज किया है डिस्क्रिप्शन के द्वारा from a seller who deals in goods of that description, क्योंकि होता है ना कि हमें डिस्क्रिप्शन देता है, सैंपल्स देते हैं कि आपके गुड्स ऐसे ऐसे होंगे, आपने उसको देखते हुए आपने बिना एक बार पूरे सैंपल को, पूरे होल प्रोडक्ट को चेक किए हुए उस डिस्क्रिप्शन के बेसिस पे आपने प्रोडक्ट को खरीद लिया, तो इस सिचुएशन में भी इसे एक्सेप्शन माना जाता है। क्लियर है ये चीज़? चलो आगे बढ़ते हैं। तीन टाइप्स के गुड्स होते हैं, एग्जिस्टिंग, फ्यूचर और कंटिंजेंट गुड्स। एग्जिस्टिंग गुड्स को अगर हम लोग समझे, जो वैसे गुड्स जो कि फिलहाल सेलर के पास हो बेचते वक्त, इसमें तीन कैटेगराइजेशंस होते हैं, specific, unascertain and ascertain goods. Specific goods कौन सा है? मैं बायर, आप सेलर, मैंने बोल दिया मुझे गुड्स यही चाहिए, ठीक है। अब एग्रीमेंट हो रहा है, बेचते वक्त मैंने ये क्लियर कर दिया कि ये गुड्स मुझे चाहिए, ये स्पेसिफिक हो गया। अनएसर्टन गुड्स क्या होता है कि जब अभी कॉन्ट्रैक्ट हम लोग कर रहे हैं तो यहाँ पे मेरे माइंड में क्लैरिटी नहीं है कि मुझे कौन सी गुड्स चाहिए। और एक होता है एसर्टन गुड्स, ये ऐसे गुड्स होते हैं जो कि आइडेंटिफाई कर लिए जाते हैं जब कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। फ्यूचर गुड्स की अगर बात करें तो गुड्स जिसका कि फॉर्मेशन इन फ्यूचर होने वाला है, ठीक है, जिसकी की एग्रीमेंट तो अभी तैयार हो गई लेकिन उसको आप क्या करोगे, फ्यूचर में बेचने वाले हो। कंटिंजेंट गुड्स की बात करें तो कंटिंजेंट गुड्स वैसे गुड्स होते हैं जो कि किसी इवेंट के हैपनिंग एंड नॉन हैपनिंग पे बेस्ड है। जैसे फॉर्च्यूनर वाला मैंने एग्जांपल तुम्हें दिया था, ये चीज याद रख लेना। जैसे कि एग्जांपल दो, अलका एग्री कर रही है कि वो विवेक को कुछ पेंटिंग्स तभी बेचेगी जब only if Chetan its present owner sells it to her. हाँ, कि उसका जो प्रेजेंट ओनर है वो उसे बेच देगा। तीन पार्टी से ध्यान से समझना। अलका बोल रही है कि मैं ये पेंटिंग विवेक को तभी बेचूँगी जब चेतन मुझे ये पेंटिंग बेच देगा। ये क्या है? This is contingent contract. Future happening और नॉन हैपनिंग इवेंट पे बेस्ड है। डिलीवरी के तीन टाइप्स होते हैं, एक्चुअल, सिंबॉलिक, कंस्ट्रक्टिव। एक एक करके समझने की कोशिश करते हैं। देखो, आई होप अभी तक मैंने तुम्हें जितनी भी चीज़ें बताई वो चीज़ें तुम्हारे माइंड में जा रही होंगी, क्लियर हो रही होंगी, ठीक है। अगर कुछ डाउट्स वगैरह होते हैं कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। साथ ही साथ तुम्हारे कुछ सजेशंस वगैरह होते हैं कि भैया ये वीडियोस वगैरह चाहिए और इन सारे टॉपिक्स में डाउट दिक्कत हो रहा है तो बताओ यार, अभी एग्जाम तुम्हारा है, तुम जो बोलोगे मैं ज़रूर लाऊंगा और मेरे एंड से जितनी चीज़ें पॉसिबल हो रही हैं वो मैं तुम्हारे लिए कर रहा हूँ, ठीक है। चलो एक्चुअल गुड्स की अगर बात करें, एक्चुअल डिलीवरी की बात करें तो जब आप गुड्स फिजिकली ट्रांसफर कर रहे हो, ये लीजिए आप गुड्स और इस हाथ से पैसे दीजिए, ये गुड्स ले जाइए। This is actual mode of delivery. Symbolic delivery, buyer has control over the goods but not delivery is made. आप बायर हो, सॉरी मैं बायर हूँ, आप सेलर हो, आप क्या बोलोगे कि आ, ये रही बाइक की चाबी, ले जाओ, हो गया डिलीवरी कंप्लीट। अब बाइक की चाबी आ गई मतलब गुड्स का पोजीशन मेरे हाथों आ चुका है। तो ये क्या है, गुड्स अभी मेरे पास पहुंचा नहीं लेकिन बाइक की कीज मिल गई मेरे पास, मुझे आ गई मेरे हाथों। तो this is symbolic delivery. Generally ये रेल रिसीट्स के फॉर्म में होता है जब आप रेलवे से कुछ सामान वगैरह मंगाते हो। और कंस्ट्रक्टिव की अगर बात करें, only acknowledge that goods are hold on the behalf of buyer. जैसे मान लो मिस्टर ए है और मिस्टर बी है, ठीक है, मिस्टर ए के पास दस लाख के फर्नीचर्स हैं, ठीक है, उन्होंने अपने एक वेयर हाउस में स्टोर कर रखा है, एक वेयर हाउस में उन्होंने स्टोर कर रखा है। अब ये जो वेयर हाउस है, ये जो वेयर हाउस है सी भाई साहब का है, ठीक है, मान लो सी भाई साहब का है, किसी और व्यक्ति का है। अब मिस्टर ए ने ये सारे फर्नीचर्स मिस्टर बी को भेज दिया, क्या किया, मिस्टर बी को बेच दिया। तो अब क्या करेंगे हम, जो क्या कहेंगे कि जो सी भाई साहब गुड्स मिस्टर ए के बिहाफ पे होल्ड कर रहे थे, अब ये गुड्स मिस्टर बी के बिहाफ पे होल्ड करेंगे, ठीक है। गुड्स कहाँ उठा के ले जाएंगे, आप रखिए यहीं पे। कुछ दिन से, इतने दिन तक मैंने मिस्टर ए के बिहाफ पे होल्ड किया, अब मैं आपके बिहाफ पे होल्ड कर ले रहा हूं। समझ पा रहे हो ना? This is actual symbolic and constructive. अभी हमने ऊपर देखा था existing goods, future goods, contingent goods. उसके पहले हमने देखा डॉक्ट्राइन ऑफ कैवेट एम्प्टर, उसके कुछ एक्सेप्शंस और वेंटिलेटर, वेंटिलेटर नहीं वेंडिटर। उसके बाद हम लोग देख लेते हैं दो और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स। वारंटी की अगर बात करें तो वारंटी के बारे में बताया गया कि ये एक स्टिपुलेशन है। मतलब क्या होता है स्टिपुलेशन का, that is condition. Condition collateral है मेन पर्पस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का, कि अगर इसका ब्रीच होता है तो ये आपको क्लेम देगा डैमेजेस के लिए, लेकिन आपको ये अधिकार नहीं देगा कि आप गुड्स को रिजेक्ट कर दो, ठीक है। दो प्रकार के वारंटीज होते हैं, एक्सप्रेस वारंटी और एक होता है हमारा इंप्लाइड वारंटी। दोनों ही वारंटी इंपॉर्टेंट है, एक बार इस दोनों वारंटीज को कंसिडर कर लेना। लेकिन अगर फिर भी मैं तुम्हें समझाऊं, एक्सप्रेस वारंटी क्या होता है, जब आप उसके टर्म्स एंड कंडीशंस को, कॉन्ट्रैक्ट के टर्म्स को आप एक्सप्रेसली बताते हो, सामने वाले व्यक्ति को प्रोवाइड करते हो, सारे टर्म्स एंड कंडीशन जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट के वक्त ही क्लियर हो जाते हैं, this is express warranty. लेकिन अगर इंप्लाइड वारंटी की बात करें तो जो जहां पे कुछ बातें खुद से इंप्लाई होती हैं वो आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ती, कुछ लॉज उस पर अप्लाई होती हैं। इंप्लाइड वारंटी के भी टाइप्स हैं, तो इसको एक बार देख लेना। और इसके बाद जो हमारा स्लाइड आता है वो आता है हमारा कंडीशन। कंडीशन क्या है, ये एक स्टिपुलेटेड या कहो तो स्पेसिफाइड एसेंशियल है किसी भी कॉन्ट्रैक्ट का, जहां पे अगर इसका ब्रीच होता है तो इस कॉन्ट्रैक्ट को आप क्या कर सकते हो, रेपिडिएट कर सकते हो। इसका ये मतलब है कि आपको यहाँ पे अधिकार है कि आप उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर सकते हो, रिजेक्ट कर सकते हो। दो प्रकार होते हैं, एक्सप्रेस कंडीशन और इंप्लाइड कंडीशंस, और फिर यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के इंप्लाइड कंडीशंस दिए गए। वारंटी और गारंटी के बीच में, दोनों के बीच में डिफरेंस क्लियर होना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अक्सर बच्चे इस पर्टिकुलर पॉइंट में कंफ्यूज करते हैं कि वारंटी क्या है और कंडीशन क्या है, कहाँ पे आपको अधिकार मिलता है प्रोडक्ट को रिजेक्ट करने का और कहाँ पे आपको ये राइट मिलता है कि आप सिर्फ और सिर्फ क्लेम्स जो होते हैं, डैमेजेस जो होते हैं वो क्लेम कर सकते हो। तो ये चीज क्लियर कर लेना। यहाँ पे देख पा रहे होगे तुम, वारंटी क्या है। वारंटी एक रिटर्न गारंटी है जो कि परचेजर को इशू किया जाता है प्रोडक्ट के मैन्युफैक्चरर के द्वारा द्वारा जहां पे ये बातें की गई होती है कि अगर कोई डैमेजेस आते हैं उसको हम लोग रिपेयर करेंगे, रिप्लेस करेंगे within a specified period of time. ये एक फॉर्मल और रिटर्न प्रॉमिस होती है। लेकिन अगर बात की जाए गारंटी की, तो गारंटी क्या है, एक प्रॉमिस है और एक एश्योरेंस है जहां पे आ, कुछ स्पेसिफिक क्वालिटीज को लेकर कि अगर ये इस स्पेसिफाइड टाइम में ऐसे दिक्कत आती है तो हम आपको प्रोडक्ट को ही चेंज करके देंगे, एश्योरेंस देते हैं, ठीक है। तो I hope तुम ये सारी चीजें समझ गए होगे।
क्लियर है? तो अभी तक हमने क्या क्या डिस्कस करा सबसे पहले वो जान लेते हैं। अभी तक मैंने तुम्हें टोटल पंद्रह क्वेश्चंस करवाए, मैं यहाँ पे लिखता हूँ फिफ्टीन फिफ्टीन क्वेश्चन हमने Business Law के डिस्कस करे। क्या करा हमने? फिफ्टीन क्वेश्चन हमने Business Law का यहाँ पे डिस्कस करा। साथ ही साथ हमने पांच इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स भी इसके डिस्कस करे। कुछ कंसेप्ट्स हमने क्वेश्चंस के साथ ही डिस्कस कर लिया, लेकिन पांच इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स जिसके एग्जाम में आने के चांसेस, वो बेसिकली मैंने तुम्हारे साथ डिस्कस किया है सोगा के concepts, sales of goods act के कंसेप्ट्स, और कुछ कॉन्ट्रैक्ट के क्वेश्चंस हैं, सॉरी और भी कुछ लॉ के क्वेश्चन हैं जिसको कि मैं एक अगले वीडियो में कवर करूंगा, ठीक है। इसका मैं एक पार्ट सेकंड भी लाऊंगा Business Law का, जिसके अंदर और के जो भी बाकी टॉपिक्स हैं उसको भी हम लोग डिस्कस कर लिया करेंगे, लाइक नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट और भी एक दो टॉपिक्स हैं उसके क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करेंगे। लेकिन फिलहाल के लिए अभी जो मैंने तुम्हें पढ़ाया इसको एक बार रिकॉल कर लेना, और जो भी स्टूडेंट्स के जो भी डाउट्स होते हैं यार वो कमेंट सेक्शन में बताया करो। साथ ही साथ EXAMTYM APP download कर लेना, और एक इंपॉर्टेंट अपडेट कि टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे मैं इसके पीडीएफ्स वगैरह तुम्हारे लिए शेयर कर दूंगा। और साथ ही साथ लास्ट में एक रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर अभी तक वीडियो में पहुंचे हो तो वीडियो को यार थम्स अप करो, लाइक करो, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करो, उन तक पहुंचाओ, क्योंकि एग्जाम्स उनके भी हैं और उनका भी प्रिपरेशन होना काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर तुम्हारे कोई डाउट्स वगैरह होते हैं तो तुम WhatsApp पे भी बता सकते हो मुझे। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे होना चाहिए जल्दी से जल्दी फटाफट कमेंट करो, क्योंकि मैं वीडियो तुम्हारे कमेंट के बेसिस पे करता हूँ। वीडियो तुम्हारे जो बनते हैं हमारे, वो ऐसा नहीं कि मैं पहले, मैंने पहले से वीडियोस बना रखे हैं और वो मैं कंटिन्यूसली अपलोड कर रहा हूँ। तुम जो कमेंट करोगे वो मैं जैसे देखो अभी तुम्हारे लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ, ये अगले आधे घंटे में तुम्हारे पास आ जाएगा वीडियो, आधे से एक घंटे में आ जाता है, ठीक है। तो उसी दिन वीडियो ये शूट होता है। सो एंड करते हैं अपने आज के सेशन को, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye and take care.